अचानक से बिग बॉस में जाने का डिजिशन कैसे लिया? सर एक्चुरी मुझे ये लोग हर साल कॉल करते हैं I think इनके जो वेले एक्टर्स की लिस्ट है उसमें मैं हर साल होता हूँ इतने अच्छे एक्टर होने के वाजूद और 20 सल से जादा बॉलिवड इंडस्टी में काम करने के बाद भी रनबीर सोरिया को ऐसी क्या ही प्रोब्लम आ गई जिसे उन्हें बिग बॉस जैसी रियालिटी सो में आना पड़ा इसलिए उन्होंने अपनी एजुकेशन भी इसी बेगराउंड से ली थी और अपनी केरियर के आश्टार्टिंग में वा बिहांड दे कैमरा ही काम करते थे उन्होंने कई दुरदर्शन के प्रोग्राम्स में एज ए एसिस्टेंट डाइरेक्टर काम किया है जिसे उन्हें कैमरे के पीछे का काम करने का एक्स्पोजर मिला फिर उन्होंने चैनल भी के साथ काम करना स्टार्ट कर दिया एज डाइरेक्टर और डाइरेक्ट किया आइकोनिक सोज लाइक, टाइम एक्स और टाइम पास अपना केडियर भी चैनल के सोज से स्टार्ट किया, आज की जनरेशन को साइदी चैनल भी के बारे में पता हो, मगर पिछले 2000 में यह एक बहुत इंपॉर्टेंट एक्सपेट था इंडियन टेलिविजन का जहां पर ओडियेंस के लिए काफी तरह के मिनी सोज पोडिये जाते यहीं से उनका रियल स्ट्रगल सुरू हुआ, जहां रनबीर ने अपने केरियर की शुरुआ टेलिविजन से कीती, आप सबने उने एंटिवी के पापलर सोज लाइक, हाउसपूल, ग्रेट इंडिया कमेडी, रनबीर बिनाए और कॉन में जरूर देखा होगा, लेकिन फैन 2006 के बाद रनबीर ने कई नोट वर्थी फिल्म किये, जिसमें ट्राइफिक सिंग्नल, मिथेया, भेजा फराई और आजा नाचले जैसी परजेक्ट सामिल है, और रनबीर को 2007 में फिल्म मिथेया के लिए फिल्म पेर की रिटिक्स आवार्ड पर बेस्ट एक्टर का नोमिने जब इनका अपनी गल्फ्रेंड एंड लीविंग पाटनर पुजा भट के साथ ब्रेक अप हो गया, अब दोनों लोग के अलग-अलग रीजन है, इनके इस रिलेशनशिप के टूटने के पीछे, जिसमें रनबीर सोरिया ये रीजन देते हैं कि पुजा भट बहुत ही टॉ जैसे तैसे ये टॉक्सिक रिलेशन खतम तो हुआ, लेकिन वर्ट फैमिली ने अपनी पावर का यूज़ करके रनबीर सोरियों के इंडस्टी से ब्वैकर करना शुरू किया, 2003-2005 के ये फेज रनबीर की लाइफ का सबसेडिव कल्ट फेज था, जहाँ वे लुब रिलेश करने का मौका मिला है, चाहें वे सिक्रेट गेम हो या फिर सन फ्लावर मगर इसके वाजू देया कहना गलत नहीं होगा कि अब तक इंडस्टीन की पोटेंशियल को रिकोगनाइज नहीं कर पाई है, सैद इसलिए रनबीर ने भी बिग बोस देसे रियालिटी सो में जाने का डिसीजन लिया, इंफेक्ट इन्होंने सो में भी कई बार कहाए कि ये फाइनेंशियल सफर कर रहे हैं, वैसे आपको इनके बारे में जानकर कैसा लगा, कॉमेंट में जरूर बताए, और ऐसे ही वीडियो के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब कर ले,